Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE। बहुत अच्छा लग रहा है बच्चों ये देखकर कि आप सभी NEET 2025-2026 एस्पिरेंट्स अभी से NEET प्रेपरेशन के लिए सीरियस हो गए हैं। आप लोग वेट नहीं कर रहे हैं कि NEET के लिए जब आखिर के 5-6 महीने बचे होंगे तब जाकर हम सीरियस होते हुए प्रेपरेशन शुरू करेंगे। जितनी अर्ली स्टार्ट करोगे उतनी स्मूथ तुम्हारी NEET की तैयारी चलेगी। जिससे पहले मैं आप सभी से 1 ईयर प्लान फॉर NEET 2025, किस तरीके से आप लोग मंथली टारगेट रखते हुए NEET की तैयारी करें, क्या आपका वीकली स्केड्यूल होना चाहिए, ये सभी प्लान शेयर करूं। आज के वीडियो में कुछ बेसिक डाउट्स क्लियर कर लेते हैं जो कि हर NEET 2025-2026 एस्पिरेंट के मन में आ रहे हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है दी NEET का, सिलेबस क्या होने वाला है, पेपर पैटर्न क्या होने वाला है, इसके बारे में आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। देखो बच्चों, अभी तक तो एनटीए या फिर एनएमसी दोनों ने कोई भी ऑफिशियल नोटिस रिलीज नहीं किया है regarding the eligibility criteria, syllabus and paper pattern of NEET exam. और जहां तक मैं पिछले सालों के एक्सपीरियंस के बेसिस पे बताऊं, ये सभी नोटिसेस एनटीए ना बहुत लेट में रिलीज करते हैं, अक्टूबर नवंबर में रिलीज करते हैं, तब तक तो NEET की प्रिपरेशन का आधा साल चले भी जाया होता है। तो अभी तक जो अपडेटेड इन्फॉर्मेशन हमारे पास है उसके बेसिस पर आज के वीडियो में बना रही हूँ और उसके बेसिस पर मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि NEET एग्जाम के लिए syllabus, eligibility criteria, paper pattern आप सभी के लिए क्या होने वाला है। सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंडर अगर मैं एज लिमिट की बात करूं बच्चों, तो NEET में अपीयर होने के लिए कोई भी अपर एज लिमिट नहीं है। अगर आप 20 साल के हैं, 21 साल के हैं, 25 साल के हैं, 40 साल के हैं, 60 साल के हैं, doesn't matter, there is no upper age limit to appear in NEET exam. Lower age limit की बात करूं तो NEET काउंसलिंग के दौरान आपकी एज मिनिमम 17 इयर्स होनी चाहिए to be eligible for NEET. अगर आप लोगों को मिनिमम 17 इयर्स मतलब ये सोचे कंफ्यूजन हो रही है, तो सबसे आसान तरीका ये है कि अगर आप लोगों की डेट ऑफ बर्थ 31 दिसंबर 2008 या फिर उससे पहले की है तो you are eligible for NEET 2025। और भी सिंपल भाषा में बताती हूँ, अगर आप लोग साल 2008 या फिर उससे पहले के बॉर्न हैं, अगर आप लोग 2008 बॉर्न हैं, 2007 बॉर्न हैं, 2006 बॉर्न है, 5 बॉर्न है, 1999 बॉर्न है, 1998 बॉर्न है, 2008 या फिर उससे पहलों के सालों में अगर आप लोग बॉर्न हैं तो आप लोग NEET 2025 के लिए एलिजिबल हैं। उसी तरीके से NEET 2026 के लिए एलिजिबल होने के लिए आप लोग मिनिमम 2009 या फिर उससे पहले के लिए बॉर्न है तो आप लोग NEET 2026 के लिए एलिजिबल हैं। वापस से सुनिएगा, to be eligible for NEET 2025 आपका बर्थ ईयर 2008 या फिर उससे पहले का होना चाहिए। अगर आप लोग 2009 या फिर 2010 बॉर्न हैं तो आप लोग NEET 2025 नहीं दे सकते हैं, क्योंकि आपका बर्थ ईयर या तो 2008 होना चाहिए या फिर उससे पहले का होना चाहिए to be eligible for NEET 2025। Attempt limit कुछ भी नहीं है बच्चों, आप लोग कितने भी बार NEET का पेपर दे सकते हैं। NEET का पेपर एक साल में एक ही बार होता है, लेकिन अगर आपको लगता है कि इस साल क्रैक नहीं हुआ, आप अगले साल भी दे सकते हैं, उसके अगले साल भी दे सकते हैं। There is no attempt limit. तो there is no upper age limit for NEET, there is no attempt limit for NEET, लेकिन लोअर एज लिमिट है जो कि है कि आपकी काउंसलिंग के टाइम पर मिनिमम 17 ईयर्स एज होनी चाहिए। NEET 2025 के लिए आप लोग 2008 या फिर उससे पहले के बॉर्न होने चाहिए। NEET 2026 के लिए आप लोग 2009 या फिर उससे पहले के बॉर्न होने चाहिए। ठीक है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की अगर हम बात करें सबसे पहले तो बच्चों NEET में अपीयर करने के लिए या तो आप ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट हैं, इसी साल ट्वेल्थ बोर्ड का पेपर भी दे रहे हैं और NEET का पेपर भी दे रहे हैं, या फिर आप लोग ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट हैं। Both class twelfth appearing as well as class twelfth pass out students are eligible for NEET exam. NEET में अपीयर होने के लिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन माँगता है इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो या फिर बायोटेक्नोलॉजी। ठीक है, ये सब्जेक्ट्स होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से हैं तो आप लोगों का पीसीबी टोटल एग्रीगेट मिनिमम 50% होना चाहिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology के थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल्स के मार्क्स ऐड करिए, उनको टोटल से डिवाइड करिए, इंटू हंड्रेड करिए और देखिए अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं आपका पीसीबी का टोटल स्कोर मिनिमम 50% बन रहा है, आप NEET के लिए एलिजिबल हैं। रिजर्व्ड एससी, एसटी या फिर ओबीसी कैटेगरी से हैं, पीसीबी का ओवरऑल परसेंटेज मिनिमम 40% बन रहा है, आप एलिजिबल हैं। जनरल पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं तो आप लोगों को मिनिमम 45% चाहिए होंगे PCB overall aggregate to be eligible for NEET exam. ठीक है, ये मिनिमम बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अगर आप लोग ओपन बोर्ड से क्लास ट्वेल्थ में अपीयर हो रहे हैं या फिर क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम आपने पिछले सालों में कभी ओपन बोर्ड से दिया था तो भी आप NEET के लिए एलिजिबल हैं। अगर आप लोगों की क्लास ट्वेल्थ में पीसीएम थी लेकिन Biology आपका एडिशनल सब्जेक्ट था तो भी आप लोग NEET के लिए एलिजिबल हैं। अगर आप लोगों को फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री में ग्रेस मार्क्स मिले थे और आप लोग ग्रेस मार्क्स से पास हुए हैं, लेकिन ग्रेस मार्क्स से पास होने के बावजूद भी आप लोगों का केमिस्ट्री और Biology में इतना अच्छा स्कोर था कि आप लोगों का पीसीबी ओवरऑल इतना बन जा रहा है एज पर योर कैटेगरी, तो आप NEET के लिए एलिजिबल हैं। वापस सुनिए, सपोज कोई जनरल कैटेगरी का बच्चा है, उसके Biology में सपोज 80 मार्क्स थे, केमिस्ट्री में उसके 70 मार्क्स थे, लेकिन फिजिक्स में उसको ग्रेस मार्क्स आ गई, टीचर ने दो नंबर देके ग्रेस मार्क्स से उसे पास कर लिया, तो वो बच्चा कैलकुलेट करे कि उसके physics plus chemistry plus biology add करके मिनिमम 50% बन रहे हैं अगर वो जनरल कैटेगरी से है, अगर बन रहे हैं तो वो एलिजिबल है। अगर आप ग्रेस मार्क्स से भी पास हैं कोई बात नहीं, आपका पीसीबी ओवरऑल मिनिमम इतना परसेंट बनना चाहिए to be eligible for NEET exam. Next हम बात करते हैं कि आपका NEET का सिलेबस क्या होने वाला है। एनटीए ने ऑफिशियली अभी कोई नोटिस रिलीज नहीं किया है कि सिलेबस में कोई चेंज आएगा या फिर नहीं आएगा, तो पिछले साल का जो सिलेबस था उसे ही हम कंसिडर करेंगे फिलहाल के लिए कि यही NEET 2025 का सिलेबस होने वाला है। इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ तो बच्चों क्लास इलेवन ट्वेल्थ की जो न्यू NCERT बुक्स हैं उसमें जो कुछ दिया हुआ है आप लोगों को हर एक टॉपिक हर एक लाइन अच्छे से पढ़नी है, क्योंकि वही आपका NEET का सिलेबस है। फिजिक्स केमिस्ट्री Biology के NEET के सिलेबस में कुछ एडिशनल टॉपिक्स भी एनटीए ने NEET 2024 के टाइम पर ऐड करवाए थे, लेकिन हो सकता है इस साल एनटीए रिमूव ही कर दे उन सभी टॉपिक्स को, अभी कुछ कह नहीं सकते। तो फिलहाल जिन टॉपिक्स के लिए हम श्योर हैं जो कि NCERT की बुक्स में दिए हुए हैं उनकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करते हैं। तो NEET 2025-2026 प्रिपरेशन के लिए आप new NCERT, new syllabus based NCERT books खरीदिए क्लास इलेवन ट्वेल्थ की, और उनमें जो कुछ भी दिया हुआ है हर एक चीज़ बहुत अच्छे से पढ़िए, वो आपका NEET का सिलेबस होने वाला है। पेपर पैटर्न की बात करूँ तो NEET के पेपर में आप लोगों के चार सब्जेक्ट्स डिवाइडेड होते हैं बच्चों, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी। हर एक सब्जेक्ट दो सेक्शंस में डिवाइडेड होता है, जैसे फिजिक्स के दो section, section A section B, chemistry का section A section B, botany का section A section B, zoology का सेक्शन ए सेक्शन बी।
हर एक सब्जेक्ट के सेक्शन ए में आप लोगों को 35 क्वेश्चंस मिलेंगे और सेक्शन बी में आप लोगों को 15 क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप लोगों को 35 में से 35 क्वेश्चंस आते हैं तो आप सारे अटेम्प्ट कर सकते हैं। सिर्फ 5 ही क्वेश्चंस आते हैं, सिर्फ उतने ही अटेम्प्ट करिए। सेक्शन ए में अगर आपको सारे क्वेश्चंस आते हैं, सारे अटेम्प्ट करिए, या फिर कम क्वेश्चंस आते हैं उतने अटेम्प्ट करिए। लेकिन हर सब्जेक्ट के सेक्शन बी में आप लोग मैक्सिमम 10 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट कर सकते हो। आप लोगों को टोटल पेपर में 200 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें से आप लोग मैक्सिमम, जैसे मैंने बताया, सेक्शन बी में सिर्फ 10-10 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट कर सकते हैं, यानी कि आप लोग टोटल पेपर में मैक्सिमम 180 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट कर सकते हैं। 200 क्वेश्चंस का आप लोगों का पेपर होगा, जिसमें से आप लोग मैक्सिमम 180 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट कर सकते हैं। हर एक करेक्ट आंसर के लिए आप लोगों को 4 मार्क्स मिलते हैं, यानी कि आपका टोटल पेपर कितने क्वेश्चंस का हो रहा है, 180 क्वेश्चंस का हो रहा है। 120 क्यों नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि ये 5 क्वेश्चंस तो आपको हर सब्जेक्ट में छोड़ने हैं ना, 15 में से 10 करके जाते हो मैक्सिमम तुम, तो 180 क्वेश्चंस, हर एक क्वेश्चन के लिए 4 नंबर मिल रहे हैं, 18 इंटू फोर, 720 मार्क्स का तुम्हारा NEET का पेपर होता है। देखते हैं इस साल तुम 720 में से कितना स्कोर करने वाले हो बच्चों। मार्किंग स्कीम की अगर बात करें, हर करेक्ट आंसर के लिए आप लोगों को प्लस फोर नंबर मिलते हैं और हर इनकरेक्ट आंसर के लिए जितना तुम स्कोर कर रहे हो उसमें से माइनस वन करते जाना, तुम्हें अपना स्कोर पता चल जाएगा। तो NEET 2025 का बेसिक इन्फॉर्मेशन ये रही बच्चों। मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया NEET 2025 के लिए आप लोग 2008 या फिर उससे पहले के बॉर्न होने चाहिए। सिलेबस फिलहाल के लिए वही है जो NEET 2024 के लिए था। आप लोग क्लास 11 12 की न्यू NCERT बुक से पढ़िए। आप लोगों के लिए कोई अपर एज लिमिट नहीं है, कोई अटेम्प्ट लिमिट नहीं है। पीसीबी प्लस इंग्लिश का आपका कॉम्बिनेशन होना चाहिए। जनरल कैटेगरी के लिए मिनिमम पीसीबी एग्रीगेट 50%, रिजर्व कैटेगरी के लिए 40% और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए 45% है। आने वाली वीडियोस में NEET की प्रिपरेशन मिलकर करेंगे। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि NEET प्रिपरेशन करते हुए आपको आपके ड्रीम स्कोर तक पहुंचाने में मुझसे जितना भी कंट्रीब्यूट हो पाए मैं अपना पूरा एफर्ट्स दूं। Thank you so much for watching this video and stay tuned for upcoming videos. Thank you.